Hello everyone, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION में। ये है React JS का पार्ट नंबर 8 गाइस। इसके अंदर हम देखेंगे आपका JSX, what is a JSX, और JSX को समझने की कोशिश करेंगे theory and practical guys. And जैसे कि गाइस मैंने आपको हर एक वीडियो में बताई, React JS tutorial की सीरीज चल रही है। अगर आपकी कोई भी वीडियो मिस हो जाती है तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां जाके आप वीडियो देख भी सकते हैं। एंड आपको मेरी किसी वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट होता है तो कमेंट करके अपने डाउट को पूछ भी सकते हैं। एंड सारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जाएं एंड फॉलो कर लें वहां पे। एंड आपको सारे source code free of cost कहां से मिलेंगे, हमारी वेबसाइट्स पे मिलेंगे और गिटहब के लिंक पे, ये भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे गाइस। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं what is a JSX। So मैंने यहाँ पे आपका रखा है question what is a JSX, इसका इंट्रोडक्शन रखा है। इस इंट्रोडक्शन को पहले रीड कर लेते हैं यहाँ पे। As we have already seen that all the React components have a render function. The render function specifies the HTML outputs of our React components. JSX, JavaScript extension, is a React extension which allows writing JavaScript code that looks like HTML. In other words, JSX is an HTML-like syntax used by React that extends ECMAScript so that HTML-like syntax can coexist with JavaScript React code. The syntax is used by preprocessor, example like Babel, to transform HTML-like syntax into standard JavaScript object that a JavaScript engine will parse. Okay, so इस पैराग्राफ में जो मेंशन करा है मैंने, फर्स्ट जावास्क्रिप्ट के अंदर जितनी भी चीजें मिलती हैं वही चीजें हमें रिएक्ट में ही मिलती है देखने को, ठीक। अब रिएक्ट क्या करता है कि कॉम्बिनेशन है वो आपका कि आप जावास्क्रिप्ट के साथ में HTML के कोड को भी राइट कर सकते हैं थ्रू JSX। आप सबको लगा होगा कि ये JSX एक अलग से प्रॉपर एक फॉर्मेट है, नहीं, जितना भी कोड आपका रिएक्ट के अंदर अभी तक हमने देखा है वो सारा कुछ आपका JSX के अंदर ही आता है। कैसे? क्योंकि आपने देखा होगा जब मैंने आपको एडवांस जावास्क्रिप्ट की सीरीज में जब पढ़ाया था मैंने, तो वहां पे आपका हर एक चीज स्क्रिप्ट टैग के अंदर जावास्क्रिप्ट लिखा जाता है, ठीक है। पर आपका रिएक्ट के अंदर हम तो स्क्रिप्ट टैग यूज ही नहीं करते। हम क्या करते हैं, हम एक फंक्शन डिक्लेयर करते हैं, then उसके बाद रिटर्न, और रिटर्न के अंदर हम स्टेटमेंट्स जितनी भी होती है हमारी हम उसे लिख देते हैं, या तो वो HTML होती है या तो हम जो भी हम लॉजिकल काम करना चाहते हैं वो। तो वही चीज यहाँ पे पॉसिबल करता है आपका JSX। नेक्स्ट यहाँ पे JSX provide you to write HTML, XML like structures, example DOM like tree structures. In the same file where you write JavaScript code, then preprocessor will transform these expressions into actual JavaScript code. Just like XML, JavaScript, JSX tags have a tag name, attribute and children. Okay, जिस तरह से आप यहाँ पे HTML के अंदर जब कभी भी एक टैग या एलिमेंट क्रिएट करते हैं तो वहां पे आईडी, क्लास, एट्रीब्यूट्स का यूज करते हैं। सेम यहाँ पे भी हम JSX के अंदर जब कभी भी किसी भी एक कंपोनेंट्स को डिजाइन करते हैं तो वहां पे भी उसके पास में ये सारी की सारी चीजें मिलती हैं। कैसे? तो चलिए यहाँ सबसे पहले चलते हैं अपने एडिटर पे और आपको मैं एग्जांपल में करके दिखाता हूं इस चीज को। सो गाइज यहाँ एडिटर पे आने के बाद सबसे पहले मैंने यहाँ पे फाइल ओपन कर रखी है, ओके, और फाइल ओपन कर रखी है तो app.js यहाँ पे ओपन हो रखी है और यहाँ पे आपको अभी तक जितने भी फॉर्मेट दिखते हैं वो .js extension के साथ में दिखते हैं, ओके। अब मैं बात करूं कि JSX कैसे वर्क कर रहा है। अगर आपने देखा था एडवांस JS की सीरीज में मैंने आपको इंपोर्ट मेथड वहीं पे सिखाया था आपको कि इंपोर्ट किस तरीके से आप कर सकते हैं, ओके। पर यहां पे आप देखेंगे कि हमने एक फंक्शन लिया है, यहां पे फंक्शन के बाद में एक डिक्लेयर करा है फंक्शन का नेम, रिटर्न, रिटर्न के बाद आप देखेंगे कि यहां पे हम सीधा HTML को लिख पा रहे हैं। ये चीज आप नॉर्मल HTML में नहीं कर सकते क्योंकि वहां पे आपको बॉडी के अंदर ये चीज लिखनी पड़ेगी और स्क्रिप्ट टैग आपको बाहर से लेके और उसके अंदर आपको लॉजिकल वर्क लिखना पड़ेगा जावास्क्रिप्ट का, ओके। अब इस ऐप पे मानिए मेरे को आपकी JSX की कोड को रन करना होता तो कैसे होता है, ठीक है। तो मैं पहले आपको यहाँ पे एक नई फाइल बना के दिखाता हूं जिसका एक्सटेंशन हम JSX रखेंगे, ओके। वो फाइल भी हमारी नॉर्मल फाइल की ही तरह होती है। तो मैं यहाँ पे एक नई फाइल क्रिएट करता हूं जिसका नाम मैं रख लेता हूं आपका user dot J S X, okay. अब आप देखेंगे जैसे मैंने यहाँ पे एक नई फाइल क्रिएट करी JSX के नाम से, तो यहाँ पे आपका रिएक्ट का सिंबल आ गया, ओके, तो आपको विजिबल हो भी रहा होगा। अब यहाँ पे आपको मैंने नॉर्मल फंक्शन डिक्लेयर करने का तरीका बताया था, या तो आप यहाँ पे एक्सपोर्ट, ठीक है, डिफॉल्ट, और डिफॉल्ट के बाद में जो भी आपको फंक्शन रखना है, मानिए मैं यहाँ पे यूजर रख रहा हूं, यूजर, ओके, ये मेरा एक फंक्शन है, इसमें मैं रिटर्न करवा देता हूं, ये देखिए, ओके। और यहाँ पे मेरा है मानिए h1, और इस h1 पे मैं कर देता हूं हेलो यूजर्स, ओके, ये मेरी एक फाइल हो गई। अब आपका एक क्वेश्चन होगा कि JSX same work करेगा डॉट जेएस की तरह? यस, सेम वर्क करेगा ये भी। कैसे? अब हम करेंगे इसको इंपोर्ट, यहां पे देखिए यूजर्स फ्रॉम, और then इसके बाद में हम अपनी फाइल को यहां पे इंपोर्ट करवा लेंगे। इंपोर्ट कराने के बाद में हम यहाँ पे, जैसे मैंने आपको प्रीवियस कुछ क्लासेस में बताया है कि यहाँ पे इसको टैग की तरह यूज करेंगे हम। तो ये सारी फैसिलिटी हमें कौन देता है? JSX की पावर देते हैं हमें, ठीक है। JSX ही हमें प्रोवाइड कराता है कि किस तरीके से आप टैग बना सकते हैं, किस तरीके से आप फंक्शन लॉजिकल काम के साथ में आप HTML को रख सकते हैं, ओके। तो यहाँ पे मैं इसको करता हूं सेव। ऐप ऑलरेडी स्टार्ट है मेरी यहाँ पे। यहाँ चलते हैं ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने के बाद आप देखेंगे तो देखिए हेलो वर्ल्ड आपका ऐप डॉट जेएस से आ रहा है, हेलो यूजर्स आपका कहां से आ रहा है? यूजर्स में से, ठीक है, जो यूजर डॉट जेएसएक्स वाली फाइल है वो। तो ये आपको एक्सटेंशन देखने को भी मिलेगा डॉट जेएसएक्स, बहुत सारे आपकी जो टेम्पलेट्स, थीम्स या आपको ऑफिस के प्रोजेक्ट्स में भी ये चीज आपको देखने को मिलेगी। That's why मैं आपको ये एक्सप्लेन कर रहा हूं, ओके।
अब यहाँ पे JSX की और कौन सी पावर है जिसको हम यूज कर सकते हैं, तो यहाँ पे अगर हम चाहे, मानी कर्ली ब्रेसेस लिया मैंने, ठीक है, और कर्ली ब्रेसेस से पहले एक मिनट हम क्या करते हैं, यहाँ पे आपका इसको रैप कर देते हैं। ये चीज मैंने आपको प्रीवियस क्लासेस में सिखा दी है, ओके। अब मानिए मेरे पास में यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस के बाद में मैं कुछ इनटू या मल्टीप्लाई या एड ऑन करना चाहता हूँ, ठीक है। सपोज मैं इनटू करना चाहता हूँ यहाँ पे टू इंटू टू, ये देखिए, तो यहाँ बहुत इजी तरीके से हो जाएगा। यहाँ करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद चलेंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे आपको फोर देखने को मिलेगा। ये कैसे मिल रहा है? क्योंकि ये मिल रहा है आपका जावास्क्रिप्ट की वजह से, जो है JSX। JSX means like JavaScript plus आपका XML, okay. ये दोनों कॉम्बिनेशन आपका यहाँ पे हमें मिलती हैं चीजें, जिससे कि हम HTML भी लिख पा रहे हैं साथ में और लॉजिकल भी चीजें कर पा रहे हैं एक ही जगह पे, ओके। अब इसके बाद में अगर ये चीज हम यूज नहीं करते, मानिए अगर हमें ये फॉर्मेट नहीं मिलता JSX की वजह से रिएक्ट के अंदर, तो रिएक्ट के अंदर किस तरीके से आप यहाँ पे चीजें HTML को डिजाइन करते, तो देखिए वो एग्जांपल भी मैं आपको बताता हूं। तो यहाँ पे मैं इसको करता हूं कमेंट, ओके। यहाँ पे कमेंट करने के बाद में यहां लिखता हूं मैं आपका रिटर्न, ओके। रिटर्न के बाद में रिएक्ट डॉट क्रिएट एलिमेंट। ये क्रिएट एलिमेंट मैंने आपको जावास्क्रिप्ट के अंदर भी पढ़ाया है गाइस, ओके। और यहां पे आपको लेना है एच वन टैग कॉमा, इसके बाद यहां पे आप डिफाइन कर सकते हैं आईडी, क्लास। अभी हम यहां पे नल रख देते हैं, हमें कुछ भी डिफाइन नहीं करना। इसके बाद लेते हैं हम हेलो JSX, ओके। ये देखिए मैंने कुछ इस तरीके से इस चीज को यहां पे रख लिया है। अब आपको यहां पे रिएक्ट जो हमने लिया है उसको भी तो इंपोर्ट करवाना पड़ेगा, तभी तो वो चीज चलेगी आपकी यहां पे। तो आपको क्या करना होगा, इंपोर्ट, ठीक है, रिएक्ट फ्रॉम रिएक्ट, इतनी चीज आपको करनी है। करेंगे सेव, एंड सेव करने के बाद में आपको इसका आउटपुट कैसा देखने को मिलेगा, चलेंगे हम यहाँ पे और यहाँ पे आप आएंगे तो देखिए हेलो JSX आपको प्रिंट होता हुआ दिख रहा है। तो आप देख रहे हैं कितना शॉर्टर कोड है जब हम उसको यूज कर रहे हैं जो आपको JSX प्रोवाइड करा रहा है, और जब हम रिएक्ट के अंदर क्रिएट कर रहे हैं HTML को, वो देखिए कितना लंबा मेथड है। अगर मानिए इसी के अंदर आपको एक और चिल्ड्रन क्रिएट करना है, मानिए H1 के अंदर आपको पैराग्राफ का पी टैग आपको क्रिएट करना है, वो कैसे पॉसिबल है, तो आपको यहां पे करना होगा React dot create element again, then उसके बाद में आपको यहां पे पी टैग लेना होगा। मानिए अभी भी मैं क्लास और आईडी नहीं ले रहा हूं, नल कर देंगे उसे, और फिर मैं यहां पे आपका डिस्क्रिप्शन, ठीक है, डिस्क्रिप्शन हमें चाहिए, तो मानिए मैं डिस्क्रिप्शन ले लेता हूं यहाँ पे, डिस्क्रिप्शन एंड then random.
इतनी चीज मैंने कर दी, करूंगा मैं सेव एंड सेव करने के बाद वापस चलेंगे हम, तो वापस चलने के बाद आप देखेंगे तो देखिए हेलो JSX एंड डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पे विजिबल हो भी रहा है। अब इसके बाद में मैं आपको यहाँ पे अगर इंस्पेक्ट करूं और इंस्पेक्ट करने के बाद में दिखाऊं मैं यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए इस चीज को मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूं। सिलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे कि देखिए एक, एक आपका एच वन ये रहा, एच वन पे आपका हेलो JSX प्रिंट हो रहा है और पी टैग आपका अलग से सेपरेटली यहाँ पे बन भी रहा है। इट मींस कि क्रिएट हो रहा है वो यहाँ पे। तो आपने देखा कि किस तरीके से आप JSX क्रिएट कर सकते हैं यहाँ पे। अगर मैं इस चीज को यहाँ पे कर दूं कमेंट और वापस मैं इस नॉर्मल वाले को ऑन कर दूं, करूंगा मैं सेव एंड सेव करने के बाद वापस चलें तो देखिए सिंपल, अगर मेरे को यहीं पे पी टैग आपको चाहिए था तो कुछ नहीं करना था आपको। आ, मैं इसको भी कमेंट कर देता हूं, ओके, कि जिससे कि जब मैं ये पुश करूं कोड तो आपको मिल सके। और मैं यहाँ पे आपका डिस्क्रिप्शन ये देखिए सिंपल करेंगे सेव एंड सेव करने के बाद चलेंगे यहाँ पे तो देखिए कितना इजी है आपका JSX के साथ में, जो JSX हमें पावर प्रोवाइड करा रहा है React के अंदर, हम कितने इजी तरीके से HTML प्लस लॉजिकल वर्क को एक ही जगह पे लिख पा रहे हैं, बजाय कि जो हम क्रिएट करेंगे यहाँ पे React dot create element से, ठीक है। तो ये है आपका JSX का पार्ट गाइस। उम्मीद करता हूं कि आपको आज JSX क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से यूज करना है हमें इस React के अंदर। आने वाली वीडियोस में और डिटेल में चलेंगे हम। तो अगर आपको, अगर आपका कोई इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है तो कमेंट करके अपने डाउट को पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं क्या पढ़ाने वाला हूं वो एक बार देख लेते हैं। सो गाइस नेक्स्ट वाले पार्ट में हम देखेंगे आपका क्लिक इवेंट के बारे में कि किस तरीके से फंक्शनल कंपोनेंट्स के साथ में क्लिक इवेंट वर्क करता है, theory and practical guys. Thanks for watching this video. जब click till then bye bye guys.